नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका india tv देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूँ प्राची पाराशर। आज पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की जयंती है और इस मौके पर उन्हें देश भर में याद किया जा रहा है। सोनिया गांधी समेत कांग्रेस के बड़े नेताओं ने दिल्ली में राजीव गांधी की समाधि पर जाकर उन्हें श्रद्धा सुमन चढ़ाए। तो राहुल गांधी लद्दाख में एलएसी के नजदीक पेंगोंग झील पर बाइक से पहुँच गए। राहुल ने पेंगोंग झील के ठीक किनारे राजीव गांधी को नमन किया। इसके बाद उन्होंने पीएम मोदी पर करारा अटैक किया और कहा कि चीनी घुसपैठ को लेकर पीएम मोदी का दावा सही नहीं है। राहुल ने कहा कि चीन की सेना लद्दाख में घुसी हुई है और इसे आप लद्दाख में किसी से भी पूछ सकते हैं।
तो सब लोग कह रहे हैं कि चाइना की सेना घुसी है और इनकी जो पहले जो ग्रेजिंग लैंड होती थी वो ले गए हैं, वहाँ ये जा नहीं सकते हैं। तो यहाँ तो क्लियरली सब लोग कह रहे हैं। प्रधानमंत्री जी ने कहा एक इंच ज़मीन नहीं गई, मगर वो सच नहीं है। तो ये तो यहाँ आप किसी से भी पूछ लीजिए, वो आपको बता देंगे। इन्होंने अंग्रेज़ी में सवाल पूछा था कि हम यहाँ क्यों आए। भारत जोड़ो यात्रा के समय हमें लद्दाख जाना था, मगर लॉजिस्टिकल कारणों से हम नहीं आ पाए। तो मैंने सोचा कि लद्दाख का थोड़ा डिटेल्ड मैं टूर करूँ, इसलिए हम पैंगोंग आए हैं, नुब्रा जा रहे हैं, कारगिल जाएंगे, ले गए और जो जनता के दिल में जो है उसको सुनेंगे।
तो राहुल गांधी लद्दाख में हैं। लद्दाख में राहुल गांधी ने बड़ा दावा किया, बड़ा बयान दिया, सरकार से तीखे सवाल पूछे और पूछा कि जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का दावा है, जो पूरी सरकार का दावा है, वो दावा आखिर कहां गया। इसी पर करेंगे चर्चा। हमारे साथ खास मेहमान स्टूडियो में जुड़ गए हैं। चारू प्रज्ञा प्रवक्ता भारतीय जनता पार्टी हमारे साथ हैं, तालियों के साथ स्वागत कीजिए। अनंत विजय राजनीतिक विश्लेषक हमारे साथ हैं, दीपक झा प्रवक्ता कांग्रेस हमारे साथ हैं और घनश्याम तिवारी प्रवक्ता समाजवादी पार्टी, तालियों के साथ स्वागत कीजिए। मैं चारू प्रज्ञा जी आप से शुरुआत कर रही हूं। पूरा विपक्ष चाइना के मसले पर आप पर हमलावर रहता है, सवाल पूछा जाता है कि आप लोग चाइना पर चुप्पी क्यों नहीं तोड़ते हैं। आज राहुल गांधी ग्राउंड पर मौजूद होकर, लद्दाख में मौजूद होकर जब ये कह रहे हैं कि लोग उन्हें बता रहे हैं कि चीन की सेना घुसी हुई है, आप लोगों की खामोशी क्यों है? कब जवाब मिलेगा विपक्ष को कि एग्जैक्ट कंडीशन क्या है?
प्राची जी नमस्ते। राहुल गांधी जी की पुरानी आदत है चाइना के प्रति प्यार जताना, और ये जहाँ भी जाते हैं, जहाँ पर भी इनको मौका मिलता है मीडिया से बात करने का, ये हमेशा चाइनीज़ लोगों की तो तारीफ करते हैं, लेकिन भारतीय सेना को नीचा दिखाते हैं। ये आज जिस सड़क से पैंगोंग सो गए हैं। ये सड़क आज से 10 साल पहले थी नहीं, शायद राहुल जी ये भूल गए हैं। 10 साल पहले इनकी पार्टी से कोई जाता नहीं था लद्दाख। ये उस पार्टी से हैं जहां पर कह दिया जाता था कि लद्दाख में तो एक दिन का घास नहीं उगती, हम यहाँ पे क्या करेंगे। तो आज ये जिस सड़क को शोकेस कर रहे हैं पूरी दुनिया के सामने, ये सड़क बनाने का काम हमारी बीआरओ ने किया है, ये हमारे मोदी जी के नेतृत्व में हुआ है। जिस लद्दाख की आज बात करते हैं, जहां ये कहते हैं चाइनीज आ गए, मुझे बताइए सड़कें बन सकती थी क्या लद्दाख में अगर चाइनीज आ गए होते? ये जहां पर है वहां से एक किलोमीटर दूर एक गांव है जिसका नाम है फोबरांग। फोबरांग में जल जीवन मिशन पहुंच गया है। आप जानते हैं वहां कितनी सर्दी पड़ती है, बर्फ पड़ती है और वहां पर हर घर नल से पानी पहुंच रहा है। आपको लगता है ये सब काम हो पाता अगर वहां पर चाइनीज होते? ये कहते हैं इन्होंने लोगों से सुना, भाई कौन लोग बता रहे हैं इनको? लद्दाख में टूरिज्म साल दर साल बढ़ता जा रहा है और बल्कि जब से लद्दाख एक यूनियन टेरिटरी बनी है वहां पर टूरिज्म और ज्यादा बढ़ गया है। साढ़े चार लाख टूरिस्ट गए थे पिछले साल लद्दाख, क्या वो जा पाते अगर वहां पर चाइनीज आ गए होते तो? ये जो बातें करते हैं, मुझे कभी-कभी ऐसा लगता है कि मैं इनको आ, सामने व्यक्तिगत रूप से पूछ लूं मैं, राहुल जी आपको समस्या क्या है, क्यों आपको आपत्ति है भारतीय सेना से, क्यों आपको आपत्ति है उनके शौर्य से?
आ
हर जगह जाके ऐसे गैर जिम्मेदार स्टेटमेंट देना किसी भी भारतीय नागरिक को शोभा नहीं देता, कांग्रेस के नेता को तो बिल्कुल शोभा नहीं देता। जब भी ये विदेश जाते हैं।
कांग्रेस के नेता ये कह रहे हैं चारू प्रज्ञा जी कि राहुल गांधी में तो इतनी हिम्मत है कि वो ऐसे सेंसिटिव जोन में जा सकते हैं, वो वहां जाकर लोगों से बात कर सकते हैं। आपकी तो किसी नेता में इतनी हिम्मत नहीं है, टारगेट पर प्रधानमंत्री है।
सेंसिटिव जोन, प्राची जी सेंसिटिव जोन, कब से लद्दाख सेंसिटिव जोन हो गया है? मैं पूछती हूँ, हम आज ऑडियंस के डिबेट में है, कितने लोग गए हैं लद्दाख, उनके कितने परिवारजन और दोस्त गए हैं लद्दाख? किसी ने आके बोला क्या लद्दाख में कोई समस्या है? किसी ने भी आज तक आके बोला? पिछले साल मैं भी लद्दाख गई थी। देखिए ये भ्रम फैलाने का काम है। लद्दाख एक एस्पिरेशनल टूरिज्म डेस्टिनेशन इसीलिए बन पा रहा है क्योंकि वहां पर कनेक्टिविटी बढ़ गई है, वहां ब्रिज बन रहे हैं, वहां वो टनल बन रहे हैं, वहां पे सड़क बन रही है।
ठीक
ये सब हो नहीं पाता अगर वहां पर चाइनीज आर्मी
ठीक है दीपक जी,
जी
होती। ये प्रूफ के बिना, प्रूफ के बिना जिस तरीके की एंटी इंडिया बातें करते हैं, शर्मनाक है, बिल्कुल शर्मनाक है।
हाँ ठीक है, प्रूफ के बिना क्या राहुल गांधी ऐसी बातें कर रहे हैं? इनके पास गिनाने के लिए बहुत कुछ है, इतना विकास हुआ है।
जी
राहुल गांधी लद्दाख गए, जिस सड़क से होकर जा रहे हैं उसे भी बता रही हैं चारू जी कि वो सड़क कैसे बनी और किसने बनवाई।
जी।
उसके बावजूद चीन की बातों पर भरोसा और अपनी देश की सेना पर भरोसा नहीं।
प्राची जी, भाजपा में जो दादा की उम्र के नेता हैं, सत्तर साल के आसपास के लोग हैं, वो तो झूठ बोलते ही थे, लेकिन भाजपा में जो यंगस्टर हैं, बच्चे चारू प्रज्ञा जैसे लोग, इनको भी झूठ बोलना सिखा दिया है। ठीक है ना? हंस सकते हैं आप लोग, ताली बजा सकते हैं चाहे तो। देखिए देखिए, मुझे पता था, मुझे पता था कि चारू जी झूठ बोलने वाली हैं।
ये इसमें झूठ क्या था दीपक जी?
2011 में एक मूवी आई थी, शाहरुख खान उस मूवी का शूट किए थे, जब तक है जान, और ये लद्दाख की है, सड़क पे चलते हुए बाइक चला रहे हैं। ये लद्दाख में 2000 के पहले बाइक नहीं चलती थी क्या? सड़क नहीं बनते थे? मुझे पता था कि चारू प्रज्ञा झूठ बोलेंगे।
ये ऑफ रोडिंग, ऑफ रोडिंग और फुल्ली डेवलप्ड हाईवे में फर्क होता है दीपक जी।
ये देखिए, ये वही, अरे चुप रहिए, बीच में नहीं, बीच में नहीं, बीच में नहीं, प्लीज।
अच्छा, बीच में नहीं चारू जी, हाँ
तो ये 2011 में सड़क थी और 2000 आज 23 है, तब भी सड़क है। तो झूठ बोलना बंद करिए। ये लोग वो लोग हैं जो कहते हैं 2014 के पहले हिंदुस्तान आज़ाद ही नहीं हुआ था। तो इतना झूठ बोलते हैं, इतना झूठ बोलते हैं।
तो अब क्या बातें करेंगे? रही बात रही बात राहुल गांधी जी की, कम से कम सरकार से सवाल कर रहे हैं कि भैया दुश्मन देश आके खड़ा है नाक के नीचे और आप कहते हैं ना कोई आया ना कोई गया, और फिर भी हमारे जवान डोकलाम में शहीद हो जाते हैं, हमारे जवान गलवान में शहीद हो जाते हैं, और आप कहते हैं भैया अच्छे दिन आ रहे हैं। यही अच्छे दिन है कि हमारे जवान शहीद हो रहे हैं और हमारे विदेश मंत्री जयशंकर जी कहते हैं मामला थोड़ा गंभीर है लेकिन निपटा लेंगे। हम चाहते हैं चीन के साथ अच्छा रिश्ता बनाएँ लेकिन निपटा लेंगे, मोदी जी हैं। अरे मोदी जी झूला कब तक झुलाएँगे? देश को झूला तो झुला रहे हैं, लेकिन ये बताएँगे नहीं कि देश के अच्छे दिन भी कब आएँगे। ये सारे यहाँ पे बच्चे बैठे हुए ना, इनका भविष्य भी अधर में झूला झूल रहा है, इनको भी नहीं पता कि कल कब आएँगे अच्छे दिन इनके।
हम्म।
तो मोदी जी ने इनको भी अधर में डाल दिया है, देश को अधर में डाल दिया है। राहुल गांधी जी इसीलिए सवाल करते हैं, इसीलिए कहते हैं सरकार से बताइए चाइना का क्या जवाब दे रहे हैं आप। इसलिए मैं कहता हूं जो अकेला चलता है वो तेज चलता है, जो सबको साथ लेकर चलता है वो दूर तक जाता है।
अच्छा, यकीन किसकी बात पर करेंगे दीपक जी?
तो मोदी जी अकेले चलते हैं और राहुल,
आपके सवाल गंभीर हैं, देश को लेकर आप गंभीर हैं, आप किसकी बात पर यकीन करेंगे? सेना अगर बयान दे रही है, सेना अगर ये बता रही है कि चाइना को हम मुंहतोड़ जवाब दे रहे हैं या चाइना भारत की जमीन पर दाखिल नहीं हुई है, नहीं हुई है चाइना की सेना, तो उस पर भी यकीन नहीं, लेकिन चाइना की तरफ से कोई बयान आएगा तो उस पर यकीन हो जाएगा।
देखिए सेना पे सब लोग यकीन करते हैं, सेना का काम ही है मुंह तोड़ के जवाब देना। किसी भी देश की सेना मुंह तोड़ जवाब देगी, हमारी देश की सेना मुंह तोड़ चाइना को भी देगी, पाकिस्तान को भी देगी, और पाकिस्तान के तो दो टुकड़े हमने कर दिए हैं ऑलरेडी।
ये
इसलिए सेना पे संदेह बिल्कुल भी नहीं है। बात ये होती है कि सरकार का काम होता है बयानबाजी करना, सरकार का काम होता है जवाबदेही तय करना कि चाइना कहाँ है, देश।
यानी आपको सिर्फ मतलब सियासत से है, मतलब सियासत से है कि प्रधानमंत्री बोले, भारतीय जनता पार्टी के नेता बोले, आप उस पर आरोप प्रत्यारोप करें, और सेना अगर रियल वहां की बातें बताएगी, सेना अगर ग्राउंड रिपोर्ट बताएगी तो उस पर यकीन नहीं है।
देखिए सरकार का क्या काम होता है, मणिपुर पे सरकार का दो मिनट बोल देना एक काम होता है क्या? सरकार का काम क्या होता है? बेटियों की इज्जत वहां लुट रही है, चीर हरण हो रहा है वहां पर, मोदी जी दो मिनट नहीं बोल पाते, यही सरकार का काम है।
हम्म। आप मणिपुर चले गए सर, अभी मैं लद्दाख पर ही हूं, अभी मैं चाइना पर पर ही हूं, अभी मैं चाइना पर पर ही हूं।
सरकार का काम क्या है? नहीं नहीं, मैं मणिपुर नहीं नहीं, आपने सेना की बात करी, राहुल गांधी जी ने कहा था कि प्राची जी,
आप, आप मुझे सरकार की बात बता रहे हैं, मैं सेना की बात पूछ रही हूं।
प्राची जी
सिर्फ बड़ा
प्राची जी, राहुल
प्राची जी
सिंपल सा सवाल था।
गांधी जी ने क्या कहा सुनिए,
आपके नेता कहते हैं ना, आपके, आपके नेता का बयान था ना भारतीय सेना को लेकर कि चीन के सैनिकों से पिट गई सेना, ये बयान शर्मनाक नहीं है, ये मनोबल नहीं तोड़ता।
सुनिए, हाँ था बिल्कुल, अब सुनिए, राहुल गांधी जी ने क्या कहा कि चीन में हम तीन दिन में कंट्रोल कर लेंगे अगर सेना भेज दी जाएगी।
प्राची जी
हाँ
तो सेना का सौ रुपए हमें कोई डाउट नहीं है।
ठीक, चारू जी
प्राची
भाजपा कह रही है
छोटा सा
जी दस दस
सेना क्या
रिएक्शन इस बात पे।
सेकेंड, केवल
हाँ
मारने के लिए है वहां
दस सेकेंड, केवल
हाँ,
पे, तो सेना का गलत इस्तेमाल भाजपा
दस सेकेंड। दीपक जी, दीपक जी, दीपक जी,
इन्होंने,
कर रही है,
दीपक जी,
इन्होंने फोटो दिखाई, एक सेकंड दीपक
सेना के नाम पे
आप
जी, दीपक जी एक सेकंड,
पोस्टर भाजपा लगा रही है।
ए दीपक जी जी फोटो छोड़िए,
इन्होंने फोटो दिखाई और ये बताया कि आपका दावा झूठा है।
अरे मैंने कहा था ये बच्चे भी झूठ बोलने लगे भाजपा के तो।
फोटो छोड़िए, फोटो मैं आपको दिखाती हूँ, एक मिनट दीपक जी, एक मिनट दीपक जी,
अब एक मिनट, मिनट हाँ।
भाजपा के बच्चे झूठ बोलने लगे हैं, दादाजी ने झूठ बोलना
जूम इन करके जू, अरे भाई दीपक
ए, एक मिनट
सिखा दिया है।
जी, दीपक जी रुक जाओ, जोर जोर से एक झूठ बार बार
रुक जाइए, अब एक मिनट रुक जाइए हाँ।
नहीं नहीं, दादाजी ने झूठ बोलना सिखा दिया है।
दोहराओगे सच नहीं हो जाएगा।
बच्चों जाओ टीवी पे झूठ बोलो,
हो गया आपका, मैं रिटोरिक्स में बात नहीं करती प्राची जी,
अब एक मिनट रुक जाइए ना दीपक जी, जवाब
टीवी पे झूठ बोलो, झूठ
ना ना मैं इस तरीके की
जवाब लेना है कि नहीं लेना?
बोलो, बार बार बोलो।
भाषा का प्रयोग करती।
अभी आप कह रहे थे कि आपको जवाब चाहिए, अब जवाब ले लूँ?
आप हैकल मत करिए। देखिए मैं गर्व के साथ कहती हूँ, मैं इस तरीके की भाषा का प्रयोग नहीं करती और बिना फैक्ट्स के बात नहीं करती। 2013 में इन्हीं के इन्हीं के रक्षा मंत्री ए के एंटनी जी ने संसद में कहा था वहां सड़क नहीं है। इन्हीं के, आप अपने मंत्री को झुटलाएंगे, ए के एंटनी जी आज है नहीं।
2013 में 2011 की मैं आपको सड़क दिखा रहा हूं, 2011 की सड़क दिखा रहा हूं।
आप चेक कर लो, गूगल कर लो, संसद में ए के एंटनी जी ने कहा था कि वहां पर सड़क नहीं है और ये आके पिक्चरों की शूटिंग की वीडियोस दिखा रहे हैं।
अरे वीडियो दिखा रहे हैं, सड़क है, इसीलिए मुझे पता था कि आप लोग झूठ बोलेंगे, झूठ बोलेंगे आप लोग।
किसकी बात माने हम? आपके फोन में झूठे फोटो की बात माने या आपके रक्षा मंत्री का बयान सच माने?
तो आप गृह मंत्री का बयान आ रहे, आपके गृह मंत्री जो अमित शाह जी हैं वो
आपके रक्षा मंत्री का बयान सच माने या भारत के सेना के लीडर्स का बयान सच
अच्छा
बयान देते हैं।
माने?
चलिए ठीक है, अनंत विनय, अनंत विजय जी, ये पॉलिटिकल बयानबाजी हो रही है, लेकिन इस वक्त ये देश भी जानना चाहता है कि चाइना का मसला कितना गंभीर है और जो सवाल विपक्ष उठाता है ये सवाल कितने वाजिब हैं और क्या सरकार वाकई में चुप है, वाकई में खामोश है, चाइना पर ऐसा क्या है जो देश को पता नहीं चल पा रहा है?
देखिए प्राची जी, चाइना का जो मुद्दा है, चीन का मुद्दा अभी का मुद्दा नहीं है, इसको हमें स्वाधीनता के बाद से ही देखना और समझना पड़ेगा। और सरकार कोई चुप नहीं है। अभी ब्रिक्स की बैठक में डोभाल साहब की चीन के अपने समकक्ष नेता से बातचीत हुई और वहां भी इस मसले पर चर्चा हुई। सितंबर में, पर अभी अभी तीन चार दिन पहले सैन्य कमांडरों के 19वें राउंड की बातचीत हुई। बातचीत लगातार चल रही है, लेकिन ये बातचीत इतने संवेदनशील होते हैं कि इसको देश को बताना तब तक उचित नहीं होता है जब तक कि कोई कंक्रीट या कोई ठोस बात सामने ना आ जाए। हंसी आ रही होगी कुछ लोगों को, कोई चुटकुला नहीं सुना रहा हूं मैं।
हम्म, बचपना इनका है ना, हमको बच्चे कहते हैं सर, सॉरी इंटरप्ट कर रही हूँ, बचपना इनका है, इनको
ये गंभीर, ये ये गंभीर, ये ये ये
देखिए झूला झुलाने वाले लोग
लगता है इनको बिठाया जाएगा टॉप सीक्रेट मीटिंग
चीन,
खुले, नहीं नहीं,
में।
उनकी बात
चीन को
खुले एक मिनट,
कंप्लीट करने दीजिए।
चीन, एक मिनट
एक मिनट,
आपने पर्सनल टिप्पणी की
दीपक, एक
खुले आम जो
थी,
मिनट
लोग झूला
करी
दीपक,
झुलाते हैं तब वो
आपने पर्सनल टिप्पणी
एक मिनट,
इन्होंने पर्सनल
संवेदनशील नहीं
की थी,
टिप्पणी करी इन्होंने,
होता है
आपने पर्सनल टिप्पणी की
करी इन्होंने, तो
तब, नहीं नहीं,
थी दीपक जी।
देखो ना अपना,
अब अब
संवेदनशील,
मैंने तो कुछ गलत भी नहीं बोला।
जवाब आने दीजिए, जवाब आने दीजिए, बोलिए।
मैंने तो कुछ बोला ही नहीं,
मैं प्रा,
आपके साथी भी खड़े हैं, उन, उनको भी बोलना है सर,
लोग बता रहे हैं, घबरा रहे हैं क्यों
अरे
रुकिए एक
प्राची जी,
भाई?
मिनट,
देश का बच्चा हूं मैं, खुश हूं मैं, देश का बच्चा हूं मैं,
आप झूला झुलाते हो तब वो संवेदनशील नहीं होता है।
रुक जाइए ना दीपक जी प्लीज, और चारू प्रज्ञा जी
पर लेकिन मैं
आप दुश्मन
प्लीज।
55 साल का देश
राष्ट्रपति को, दुश्मन
चाइना पर अगर आप
विरोधी बच्चा
देश को यहाँ पे रेड कारपेट
सेंसिटिव टॉक चाहते हैं
नहीं हूं राहुल गांधी
देते
तो मुझे अनंत विजय जी से जवाब लेने दीजिए।
जैसा। नहीं, देश का बच्चा हो सकती हूँ,
और तो और
चारू जी प्लीज बोलिए।
आपके नेता राहुल गांधी जैसा चाइनीज बच्चा नहीं हूं मैं।
अरे आप दुश्मन देश के, दुश्मन देश को आप झूला
अच्छा रुक जाइए,
चाइनीज, इटालियन, पता नहीं क्या क्या है आपका।
झुलाते हो।
बोलिए अनंत विजय जी बोलिए।
देखिए, मैं मैं यही कह रहा हूं कि चीन की समस्या को किसी फिल्म के एक स्टिल से नहीं समझा जा सकता है। उसको बहुत गंभीरता से समझना होगा, उसको बासठ को समझना होगा, अक्साई चीन को समझना होगा, उसके बाद की परिस्थितियों को समझते हुए डोकलाम और या पेंगोंग में जो पिछले तीन साल पहले हुआ वो समझना पड़ेगा। लेकिन अगर हम इस वक्त देखें तो पूरी दुनिया को, अगर जी ट्वेंटी की बैठकों को आप देखें और बहुत गंभीरता से अगर ट्रिवियलाइज करना चाहते हैं तो चीख चिल्ला के बहस समाप्त हो जाएगी, झूला झुलाने से लेके जो भी कहना हो।
कह लीजिए। लेकिन चीन की समस्या इतनी गंभीर समस्या है कि इसको लेकर अभी जी ट्वेंटी में जिस प्रकार की बैठकों में चर्चा हो रही है और पूरी दुनिया को यह लग रहा है कि चीन के सामने खड़ा होकर अगर कोई एक देश आंख में आंख डालकर उसको उत्तर दे सकता है तो वो भारत है।
हम्म।
ये भारत की ताकत है और उन्नीस सौ बासठ से लेकर 2023 के बीच में जितने डिप्लोमेटिक प्रयत्न हुए उसका फलितार्थ है। मैं किसी एक सरकार को नहीं, लेकिन हाँ, जब आपके पास मजबूत सरकार होती है, जब आपके पास वैश्विक समर्थन होता है, और वैश्विक समर्थन ये झूला झुलाने से या किसी को खाना खिलाने से नहीं मिलता, वो ठोस काम से मिलता है। एक अभी कुछ दिनों पहले विदेश मंत्री एस जयशंकर ने स्पष्ट शब्दों में कहा था कि हमारी स्थिति पांडवों जैसी है, हम अपने रिलेटिव्स को नहीं चुन सकते, हम अपने पड़ोसी को नहीं चुन सकते, लेकिन उनके साथ जो समस्या हमारी है उसके साथ ही हमें आगे बढ़ना पड़ेगा, उसके साथ ही देखना पड़ेगा। अब जिस प्रकार की बहस यहां हो रही है उसमें मैं नहीं पढ़ना चाहता, लेकिन मुझे लगता है कि ये सरकार कुछ नहीं छुपा रही है। हाँ, संवेदनशील जानकारी सेना की छुपाई जा रही है। अभी चारू प्रज्ञा जी कह सकती हैं कि उस समय तो बासठ में तो पैंतालीस हजार से लेकर उनचालीस हजार वर्ग किलोमीटर पर कब्जा कर लिया था, उसका क्या हुआ, आधा अरुणाचल चला गया, उस, वो छोड़ दीजिए, वो अतीत की बातें हैं, उस पर आगे बहुत पानी बह चुका है।
जी। हम्म।
तो हमें जब आगे आकर इस समस्या को समझना पड़ेगा और जिस प्रकार बहुत अच्छे से, बहुत डिसेंटली, डिप्लोमेटिकली एस जयशंकर इस मुद्दे को हल कर रहे हैं, चीन को लेकर उनका बहुत गहन अध्ययन और अनुभव है।
ठीक।
मुझे लगता है कि इस वक्त भारत न कुछ छुपा रहा है, बल्कि कई स्तरों पर चीन के साथ वार्ता हो रही है, चीन के साथ उनको उन्हीं के तरीकों से निपटने की तैयारियां भी चल रही हैं।
ठीक है। घनश्याम तिवारी जी, विपक्ष सुनना क्या चाहता है? राहुल गांधी और लद्दाख में जाकर ये कहते हैं कि यहाँ के लोगों ने मुझे बताया है कि चीनी सेना यहाँ पर है। राहुल गांधी ये कहते हैं कि यहाँ के लोग परेशान हैं, इन्हें ब्यूरोक्रेट्स नहीं चाहिए, इनको रिप्रेजेंटेशन चाहिए। इसका मतलब क्या है? सरकार से आप लोग क्या सुनना चाहते हैं?
नमस्कार प्राची जी, आपको यहाँ बैठे सभी युवाओं, युवतियों को और आपके दर्शकों को और मेरे को पैनलिस्ट को तीन बातें मैं कहना चाहता हूँ। पहली बात कि आज लेह में हमारे नौ सैनिक एक दुर्घटना में शहीद हो गए। मैं उनको श्रद्धांजलि देना चाहता हूँ और देश की तरफ से उनके परिवार के साथ खड़ा होना चाहता हूँ। ये देश के लिए बहुत दुखद है। दूसरी बात कि ये जो अभी भारतीय जनता पार्टी कह रही थी, भारतीय जनता पार्टी और चीन का जो रिश्ता है उसको, उसका कुछ क्रोनोलॉजी समझना चाहिए। प्रधानमंत्री जी प्रधानमंत्री बनने से पहले जब गुजरात के मुख्यमंत्री थे, लगातार चीन जाते थे। उसके बावजूद वो कहते थे चीन को लाल आंख दिखानी चाहिए। उसके बावजूद नितिन गडकरी जी जब भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष थे, उन्होंने कहा कि मैं चाइना की जो पॉलिटिकल पार्टी है उससे गहरे संबंध रखना चाहता हूं। उन्होंने निवेदन किया और चाइना की पॉलिटिकल पार्टी ने कहा ठीक है, हम आपके साथ गहरा संबंध रखना चाहते हैं। उसके बावजूद जब कांग्रेस की सरकार थी देश में, तो चाइना चाहता था कि भारतीय जनता पार्टी शासित राज्यों में उसकी पॉलिटिकल पार्टी के संबंध हो। उसके बावजूद जो प्रधानमंत्री हैं, पिछले नौ साल में जितनी बार वो चीन के प्रीमियर शी जिनपिंग से मिले हैं, लगभग बीस बार मिले हैं, उतना पिछले दस प्रधानमंत्री जोड़ लीजिए वो लोग नहीं मिले हैं।
उसके बावजूद इस सरकार ने सिर्फ इस साल चीन को 100 बिलियन डॉलर का व्यापार दिया है, जो पिछली 10 सरकारों ने नहीं दिया है। उसके बावजूद ये सरकार कहती है कि वहां पर सब कुछ नॉर्मल है। आप पांच दिन पहले टाइम्स ऑफ इंडिया की खबर देखिए, वो खबर क्या कहती है? खबर कहती है कि 19 राउंड मिलिट्री टॉक्स होने के बावजूद चीन एक इंच पीछे जाने को तैयार नहीं है। खबर क्या कहती है? ये ये आपने कहा कि, कि क्या हम डिफेंस की बात नहीं मानेंगे? डिफेंस क्या कह रहा है? उन टॉक्स में ये बात आ रही है कि हमारे 26 पेट्रोलिंग पॉइंट्स हैं जहां पर चाइना अब हमें पेट्रोलिंग नहीं करने दे रहा है। जो आप बयान दिखा रही हैं राहुल गांधी का, वो ये नहीं कह रहे कि मुझे मुझे खुफिया सूत्रों से पता चला है कि चीन ने कब्जा किया है। वो कह रहे हैं आप लद्दाख जाइए, वहां के लोगों से बात कीजिए। वो बता रहे हैं कि उनके उनके जो ग्रेजिंग लैंड है जहां जानवर चारा चरते थे वो चीन ने कब्जा कर लिए। हमारी आर्मी कह रही है, सिवाय देश के प्रधानमंत्री के, एक व्यक्ति जो कह दीजिए, बताइए जो कह रहा हो कि वहां कोई नहीं गया है, किसी ने जगह, कर्नल सतीश बाबू जो शहीद हुए 15 जून 2020 को, वो उसकी जिम्मेदारी किसकी थी? अगले 24 घंटे तक भारतीय जनता पार्टी के एक नेता ने उसके ऊपर कोई टिप्पणी नहीं की थी। उससे एक हफ्ते पहले देश के गृह मंत्री के रक्षा मंत्री भारतीय जनता पार्टी की तरफ से वर्चुअल चुनावी रैली में भाषण दे रहे थे। इस सरकार को देश की रक्षा की नहीं पड़ी, इसकी सर, इस सरकार को पड़ी है लच्छेदार भाषण देते रहो। सच ये है कि चीन ने हमारी जमीन पर कब्जा किया है, लेकिन प्रधानमंत्री चीन को बच, को बचा रहे हैं। आज भी अगर आप पिछले पांच महीने में एस जयशंकर का अलग अलग महीने का बयान देखिए, अंतिम बयान उनका ये कहता है कि अभी भी स्थिति सामान्य नहीं है और तब तक नहीं होगी जब तक ये जो लैंड ग्रैब है चीन का खत्म नहीं होगा।
ठीक,
तो यहाँ पे सरासर स्पष्ट है कि लद्दाख के लोग सही कह रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता इसलिए झूठ बोल रहे हैं क्योंकि प्रधानमंत्री झूठ बोल रहे हैं। जब तक प्रधानमंत्री सच नहीं बोलेंगे, भारतीय जनता पार्टी के नेता, देश के रक्षा मंत्री या उनके प्रवक्ता सच नहीं बोल पाएंगे।
ठीक है, ठीक है। चारू प्रज्ञा जी, जो राहुल गांधी कह रहे हैं उसमें ना तो वो चाइना को कोट कर रहे हैं, ना तो कोई अपने सूत्रों को कोट कर रहे हैं। उन्होंने कोट किया है लद्दाख के लोगों को, क्योंकि वो लद्दाख में है, और वो उन्हीं को कोट करके बोल रहे हैं कि यहाँ के लोग मुझे बता रहे हैं कि वो कितनी परेशानी में हैं और कैसे चाइना घुस रहा है। तो कम से कम लोगों पर तो यकीन भारतीय जनता पार्टी भी करेगी और सच्चाई देश के सामने आएगी कि आखिर हो क्या रहा है।
जी प्राची जी, वो लद्दाख के लोगों का नाम तो लगा रहे हैं, लेकिन कौन से लद्दाख के लोगों से उन्होंने बात करी, मैं उनसे पूछना चाहती हूँ। अब राहुल गांधी जी हॉलिडे पर हैं और इस हॉलिडे पर वो जितने बाइक पर उनके साथी चल रहे हैं उनमें से तीन लोग फॉरेनर हैं, वो भारतीय नहीं है, वो इंडिया में टूरिस्ट वीजा पे आए हुए हैं। इनमें से दो, शाकिर मोहम्मद और शाह सादिक इरफान, कीनिया से आए हुए हैं और लुइगी विंची जी इटालियन हैं। तीन लोग तो उनके साथ जो बाइक पर चल रहे हैं विदेशी है, भारतीय है ही नहीं। ये क्यों आए हैं और इस बाइक राइड पर क्यों गए हुए हैं? ये बाइक राइड ही है ना। आप क्या दिखाना चाह रहे हो? आप एक टूरिज्म कंपनी या एक ब्लॉगिंग वेबसाइट तो खोलना नहीं चाह रहे हो। वहां आप जाते हो, जिनके साथ जाते हो वो भी भारत के नागरिक नहीं है। वहां जाके एक गैर जिम्मेदारी वाले आप बयान देते हो बिना किसी प्रूफ के, बिना किसी तथ्य के। मैं तो आपको प्रूफ दे रही हूँ भाई, मैंने आपको केवल ए के एंटनी जी का स्टेटमेंट नहीं याद दिलाया जब वो कहते थे कि हम तो बिलीव करते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर होना ही नहीं चाहिए, सड़क ही नहीं होनी चाहिए भारत में, तब यहाँ पर चाइनीज नहीं आएंगे, ये ए के एंटनी जी ने कहा था। मैं आपको ये भी बता रही हूँ, अगर आज लद्दाख में भारत का कोई भी नागरिक जाता है, वहां बीआरओ का करा हुआ कमाल का काम दिखाई देता है।
ऑल वेदर रोड्स हैं, गर्मी में जाने की जरूरत नहीं है, आप सर्दी में भी जाएंगे तो आप एक कोने से दूसरे कोने जा सकते हैं। जल जीवन मिशन, जब पानी वहां घर घर पहुंच रहा है, मैं तो तथ्यों पे बात कर रही हूं। उसके बाद मैं ये भी कहना चाहती हूं कि आप किसका भरोसा करेंगे, चाइनीज मीडिया का भरोसा करेंगे या भारत के जो आर्मी के जनरल्स हैं उनके बयानों का आप भरोसा करेंगे? जब आर्मी के जनरल बोलते हैं कि हमारी धरती का एक इंच भी किसी विदेशी ताकत के पास नहीं है, मैं उनका भरोसा करना प्रेफर करती हूं रादर देन राहुल गांधी जी, जिन्होंने अपनी पार्टी का एमओयू साइन करा है जाके कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना से, जहां पर सीक्रेटली नेपाल में जाके वहां के नेताओं से, लीडर से और डिप्लोमेट से ये लोग मिलते हैं। भाई छुपके क्यों मिलते हो? अगर आप मोदी जी का नाम ले रहे हो, मोदी जी ने देश के सामने नहीं दुनिया के सामने, दुनिया के सामने एक डिप्लोमेटिक मीटिंग कंडक्ट करी, उस मीटिंग का फायदा पूरे विश्व को होता है।
आ रही ठीक, ठीक है, घनश्याम तिवारी जी, छोटा सा रिएक्शन, फिर
देखिए, बहुत
आप छुप के क्यों करते हो
मैं आ रही हूं आपके पास।
छोटी सी बात, बहुत महत्वपूर्ण बात है,
मीटिंग? छुपाई वो चीजें जाती हैं जो गलत होती हैं।
ठीक है, ये तो विकास की बात कर रहे हैं अभी भी।
बहुत महत्वपूर्ण बात है। इनके, इनके, इन, ये इस, इसका कोई लेना देना ही नहीं है। इसका क्या लेना देना है कि जो टाइम्स ऑफ इंडिया की रिपोर्ट पांच दिन की है, जो, जो डिफेंस को कोट करती है, कहती है कि हमारे 26 पेट्रोलिंग पॉइंट्स पे हमारे सोल्जर्स नहीं जा सकते, कहती है कि चीन 18 किलोमीटर अंदर घुसा हुआ है, वहां के लोग कह रहे हैं। और सबसे बड़ी बात, इसका खामियाजा किसे भुगतना पड़ रहा है? मैं वायु सैनिक परिवार से आता हूं, लगभग पचास हजार सोल्जर्स वहां पे फॉरवर्ड में डिप्लॉयड हैं। कौन भुगत रहा है? उस ठिठुरती ठंड में प्रधानमंत्री के झूठ को कौन झेल रहा है?
हम्म,
कर्नल सतीश बाबू का परिवार झेल रहा है। गलवान के में जो रणबांकुरे शहीद हुए उन लोगों ने झेला। किसी एक व्यक्ति के झूठ, झूठ की कीमत पूरे देश को इस तरीके से चुकानी ना पड़े, इसीलिए देश के प्रधानमंत्री को सच बोलना चाहिए, चाहे वो लेह जाके सच बोले।
ठीक है घनश्याम जी, आपने आपने रिश्तों की बात की, आपने बताया भारतीय जनता पार्टी के नेता कैसे सॉफ्ट कॉर्नर रखते हैं। आप कांग्रेस पर क्या कहेंगे? कांग्रेस के राहुल गांधी, कांग्रेस के सांसद राहुल गांधी जब विदेश में जाते हैं तो उसी चाइना की तारीफ करते हैं, चुप चुप के मुलाकातें होती हैं। सवाल इनसे भी पूछेंगे ना कि ये जो आप दिखाते हैं, लाल आंखें दिखाने की बातें करते हैं, ये सिर्फ अपने देश में आकर ही क्यों? चाइना अगर दुश्मन है तो बाहर देश में जाकर भी दुश्मन ही है हमारा।
देश की संसद में लगातार माननीय मुलायम सिंह यादव जी, स्वर्गीय मुलायम सिंह यादव जी ने कहा, रक्षा मंत्री रहने के बाद कहा कि चाइना देश के लिए सबसे खतरनाक है, लगातार कहा।
हम्म
उसके बाद भी देश के प्रधानमंत्री का क्या बयान आता है? देश के प्रधानमंत्री का बयान आता है कि शी जिनपिंग और मेरा वन प्लस का रिश्ता है, हमारे गांव का रिश्ता है, झूला झूलते हुए बयान आता है। देखिए, इस चाइना की जो विफलता है, देश के प्रधानमंत्री की सबसे बड़ी विफलता है, क्योंकि 20 बार मिल चुके हैं, 100 बिलियन डॉलर का व्यापार दिया है। तो अगर आप कहते हैं,
लेकिन राहुल गांधी जो कह रहे हैं, मैं चाह रही थी तिवारी जी उस पर भी जवाब दे दें ताकि आपके साथी को आप बता पाएं।
मैं बिल्कुल दे, बिल्कुल मैं मानता हूं, मैं मानता हूं, मैं किसी नेता की विफलता सोच सकता हूं, लेकिन सिर्फ उस पर आरोप लगा देना कि उसने कोई सीक्रेट एमओयू साइन कर लिया, वो चाइना की तरफदारी कर रहा है, ये देश के साथ गलत काम करना है।
हाँ।
जिस परिवार ने शहादत दी हो वो परिवार सबसे बड़ा देशभक्त होता है। आप सेना के किसी परिवार में चले जाइए, या जिस परिवार ने शहादत दी है, या जिस परिवार ने देश की आजादी की लड़ाई, लड़ाई ली, तो उसके, उसके ऊपर यह सवाल उठाना कि वो देश के खिलाफ काम कर रहा है, ये गलत सवाल है।
ठीक, चलिए इनसे ही पूछ लेती हूँ। दीपक जी, ये क्या सिर्फ आरोप था? क्योंकि उन मुलाकातों की तस्वीरों की चर्चा बहुत हुई थी।
देखिए, भाजपा के पास तथ्यहीन आधारहीन आरोप हैं।
हम्म
सिंपल सी और साधारण सी बात है। टूरिस्ट वीजा आप ही देते हो ना भैया, कोई बाहर से तो घुस नहीं आया है, और घुस आया है और कोई आतंकवादी है तो उसको आप पकड़ के जेल में डाल दीजिए।
आप कहिए कि राहुल गांधी जी के साथ आप नहीं जा सकते, इस देश में आप राहुल गांधी जी के साथ बैन हो। आप कहिए राहुल गांधी जी आप चाइना जाते हैं, चुप चुप के मिल के आते हैं, इसलिए आपकी इंक्वायरी होगी। आपने किया राहुल गांधी की इंक्वायरी? नहीं किया। राहुल गांधी जी अगर आप आरोप लगाते तो उनकी इंक्वायरी करिए, किसी भी नागरिक की आप इंक्वायरी करिए, लेकिन आप अपनी विफलताओं को कांग्रेस के ऊपर मरते हो। पिछले अपनी कमियों को, नौ साल की कमियों को मोदी जी हम कहते थे पाँच साल दे देना, नहीं तो फांसी पे लटका देना चौराहे पे, जहां बोलोगे वहां आ जाऊंगा। तो पाँच साल तो नौ साल बीत गए। अब आप बताइए, मणिपुर को भी आप कहते हैं कांग्रेस की देन है, कांग्रेस की गलतियों की वजह से हम खामियाजा भुगत रहे हैं। आपने गंगा की बात करी थी, गंगा को भी साफ कर देंगे, माँ गंगा को भी नहीं साफ कर दिया। देश में भ्रष्टाचार भी बढ़ गया, महंगाई भी बढ़ गया, सब कुछ बढ़ गया, लेकिन सबकी then
मैं मुलाकात पर सवाल पूछ रही थी, मुलाकात हुई थी कि नहीं हुई थी?
नहीं, मुलाकात पे ये बात नहीं
कांग्रेस है, तो हमने आपको क्यों चुना था?
मुलाकात हुई थी कि नहीं हुई थी
करेंगे।
नहीं नहीं
दीपक जी?
नहीं, मुलाकात पे ये बात
प्राची जी, सबकी then
मुलाकात हुई
नहीं
कांग्रेस
थी कि नहीं
करेंगे।
है तो हमने आपको क्यों
हुई थी ये बताइए ना।
मैं
अरे मुलाकात हुई थी कि नहीं हुई थी?
चुना था? हमने मोदी जी को क्यों चुना था?
मैं मैं बताती हूँ ना क्यों चुना
मुलाकात हुई थी तो उसमें
एक मिनट
था। मैं
क्या हुआ था? आप भी
सुनिए
बताती हूँ क्यों चुना था।
बताइए देश के सामने, ये छिपा रहे तो
सुनिए सुनिए, मैं
और
आप भी छिपा रहे हैं।
अब बोले, मैं बीच में बोलता नहीं हूँ, कृपया करके इनको बोलिए कि चुप करें।
हाँ बोलिए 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 बोलिए।
देखिए, अब तो ये भी कहना इस देश में गुनाह है कि नेता पढ़ा लिखा होना चाहिए, नेता पढ़ा लिखा चुनना, तो पढ़ा लिखा नेता चुनना, मैं तो आपसे भी अपील करूंगा।
इतने
राहुल गांधी कितने पढ़े लिखे
और
सेंसिटिव मुद्दे
हैं?
देखिए देखिए
पर अगर आप डीरेल करेंगे दीपक जी तो
राहुल गांधी कितने पढ़े लिखे हैं
मैं नेता पढ़े लिखे की बात
पता चल रहा है, पता
बताओ ना।
करता हूँ, ये
राहुल
चल रहा है कि
मोदी जी समझ
गांधी कितने पढ़े लिखे
चाइना पर आप लोग
लेते हैं।
थे?
कितने गंभीर हैं।
देखिए प्राची
राजीव गांधी कितने
मैं आपसे आपकी
जी,
पढ़े लिखे थे?
मुलाकात की बात पूछ रही हूँ और आप यहाँ पर किसी की
उनकी माता जी कितनी पढ़ी लिखी थी? अरे इन
अरे
पढ़ाई लिखाई को
बातों पर मत जाओ।
राजीव गांधी जी की डिग्री देख
लेकर ताली बजवा रहे हैं।
आपके नेताजी कितने पढ़े लिखे थे?
लीजिएगा, राजीव
अरे
जवाब दे दीजिए
गांधी
छोड़ो ये
चारू जी जल्दी
जी की डिग्री
बातें, मैं
से।
देख लीजिएगा, दिख जाएगी, लेकिन मैं मोदी जी की डिग्री नहीं मांगूंगा, मोदी
जवाब देना चाहती हूँ। प्राची जी, ये बार बार ये कहते हैं कि हम बार
अभी रुक जाइए, यहाँ
जी की डिग्री नहीं चेक कराऊंगा।
बार ये कहते हैं हम पुराने
डिग्री पर चर्चा
नहीं नहीं, मैं
कार्यकाल
नहीं कर रही मैं,
इनकी इनसे
की बात क्यों कर रहे
डिग्री पर
बात कर रहा हूं।
हैं।
चर्चा नहीं कर रही।
ठीक
अरे डिग्री
आपकी मुलाकात
है,
मांग रही हैं,
को लेकर सवाल
पुराने कार्यकाल की
ये डिग्री मांग रही हैं,
पूछा था, आपकी
बात मैं आपको बताती हूँ हम क्यों
ये डिग्री
मुलाकात को लेकर सवाल पूछा था
कर रहे हैं।
पूछ रही है, ये डिग्री पूछ रही हैं।
ना, उस मुलाकात पर दो शब्द कह देते कि मुलाकात हुई थी कि नहीं हुई थी, हुई थी तो क्या हुई थी, कहां मुलाकात से छोड़कर आप डिग्री पर चले गए।
अरे तो भा प्र, प्राची जी, प्राची जी, ये तो डिग्री ये मांग रही है, हमारा काम नहीं है डिग्री मांगने का।
नहीं, ये देखिए बात ही है ना, फोटो पर ये बयान नहीं देंगे क्योंकि फोटो इनको भी मालूम है आया था और उस फोटो का कोई एक्सप्लेनेशन नहीं था।
हम तो सीधी बात कहते हैं। नहीं नहीं, हम सीधी बात ये कहते हैं। प्राची जी ये बात बताइए, आप इस देश को ये बताइए, भाजपा इस देश को ये बताए कि 118 बिलियन डॉलर का
एक बार नहीं कई बार आए हैं राहुल गांधी के ऐसे फोटो। अच्छा दीपक जी, हो गया, हो गया,
अब रुक जाइए, अब
व्यापार आप
रुक जाओ
एक सेकंड, जल्दी से दस सेकंड में फिर
चाइना के साथ
जी।
ऑडियंस के सवाल है।
कैसे करते हैं?
हाँ
पुराने पुराने कार्यकाल की कहते हैं कि हम कोई बात क्यों करते हैं।
नहीं नहीं, 118 बिलियन डॉलर का व्यापार आप अपने दुश्मन के साथ कर सकते हैं?
अच्छा मैं बता रही हूँ ना, मैं
अब रुक जाइए
नहीं
बता रही हूँ आपको।
ना, मुलाकात पर आप नहीं बोलेंगे,
करेंगे, कर सकते हैं,
नहीं नहीं बोलेंगे, मैं बता
मुलाकात पर नहीं बोलेंगे।
कर सकते हैं, आप व्यापार
रही हूँ आपको।
ऐसा क्या है दीपक जी जो देश के
करेंगे।
ये
सामने नहीं आना
राहुल गांधी जी एक सांसद
जवाब नहीं देंगे।
चाहिए?
की हैसियत से मिलते
ऐसा क्या है जो देश के
नहीं,
हैं, बात करते हैं,
सामने नहीं
ये देखिए
लेकिन
आना चाहिए?
आज
देश का प्रधानमंत्री किस
विपक्ष होने के
राहुल
हैसियत से दुश्मन को गले लगाता है,
नाते चाइना से मुलाकात क्यों हुई
दीपक
देश
थी, बस इतना पूछ
जी नॉन स्टॉप
को ये बताए।
रही हूं आपसे, जवाब दीजिए।
बोलने से आपका झूठ सच नहीं हो जाने वाला है।
आप देश को बताइए किस हैसियत से नरेंद्र मोदी जी गले लगाते हैं और
सच्चाई ये है कि आज जो न्यू वर्ल्ड ऑर्डर निकल कर आ रहा है, मेरे बीच में मत
रुक
118
बोलो,
जाइए दीपक जी,
करोड़ बिलियन
नहीं मेरे बीच में मत
प्लीज रुक जाइए, रुक जाइए,
डॉलर का व्यापार
बोलो।
रुक जाइए।
करते हैं?
हाँ
मुझे मुझे ना चिल्लाने वाले लोग बिल्कुल अच्छे नहीं लगते क्योंकि मेरी बात इनको ही नहीं सुनाई दे रही, टीवी पे सुनने वाले को कैसे सुनाई देगी।
नहीं नहीं, बिल्कुल अच्छे नहीं लगेंगे, क्योंकि एक ही व्यक्ति है आपकी पार्टी में झूठ बोलने वाले।
नहीं झूठ तो देखो मैं आपको ये बता रही हूँ, आप बोल रहे हो, मैं तो तथ्यों के साथ, प्रूफ के साथ, नंबर के साथ, डेट के साथ, बयान के साथ बात कर रही हूँ, आपके जैसे फेंकू बातें नहीं कर रही हूँ मैं।
सच तो आपको पसंद ही नहीं है, आप लोगों को झूठ पसंद है। बयान के साथ बात करिए, फिर आप बताइए, फिर आप बताइए राहुल गांधी
प्राची जी आप इनको
अब
जी ने जो
चुप करा है।
दीपक दीपक जी प्लीज़ रुक जाइए,
कहा कि वहाँ के
ये
एक सेकंड रुक
लोग कह रहे
बहुत गलत
जाइए ना,
हैं यहाँ पे
आदत है इनकी।
एक सेकंड रुक जाइए।
चुनाव होना चाहिए, यहाँ पे चुनी हुई सरकार होना चाहिए।
चाइना का मुद्दा सियासत करने का मुद्दा नहीं है, और हर बार मैं दीपक जी कहती हूँ ये कोई पॉलिटिकल मंच नहीं है कि आप खड़े होकर जो सोच कर आए सिर्फ वो एक साथ बोलते चले जाएँगे।
प्राची जी, पॉलिटिकल मंच नहीं है। आपने सुनिए, एक सवाल आप भी पूछ लीजिए, भाजपा से और सरकार से एक सवाल आप भी पूछ लीजिए, लेह लद्दाख में कश्मीर में चुनाव कब होगा, वहां की जनता अपने मनपसंद की सरकार कब चुनेगी,
सवाल भी सुनने हैं, जवाब भी देना है। एक मिनट रुक जाइए, मुझे क्या पूछना है और क्या नहीं पूछना दीपक जी आप मेरे पर छोड़ दीजिए, मेरे विवेक पर छोड़ दीजिए। बोलिए सर, रुक जाइए, थोड़ा सा रुक जाइए, थोड़ा सा, थोड़ा सा धैर्य रखिए।
ये जी ऐसा है, ये कहते हैं कि पुरानी सरकारों का नाम क्यों लिया।
पूछिए आप भी।
देखो बहुत सिंपल सी बात है, एक बिल्डिंग बनाने में कितना समय लगता है? साल, दो साल, और उसको गिराने में कितना समय लगता है? पांच मिनट। इन्होंने जो इमारत बना रखी है देश को डुबाने की गड्ढे में, क्योंकि इनको नेहरू गांधी परिवार को आगे बढ़ाना था, उस इमारत को, उस इमारत को गिराने में, एक मिनट,
देखिए, आपका अपना इतिहास नहीं है। अरे देश के गद्दारों का कोई इतिहास नहीं है भाजपा का। देश के साथ गद्दारी किया है, अंग्रेजों की सेना के लोग भर्ती जाते थे,
एक मिनट, फिर ये बीच में बोल रहे हैं। प्राची जी मैं ना
अभी फिर मैं दीपक जी
ये लोग
ऐसे डिबेट में नहीं
फिर आपसे थोड़े से
अंग्रेजों
रह सकती।
सवाल पूछ
की सेना में
प्राची जी
लूँगी तो आप
भर्ती के लिए जाते
सुनो,
दूसरी तरफ चले जाएंगे।
थे, ये लोग
प्राची जी सुनो, एक मिनट,
दीपक जी एक मिनट रुक जाइए, एक मिनट
देश का इतिहास बताएंगे।
नहीं एक मिनट सुनो,
जो लोग
रुक जाइए प्लीज, एक
मैं मैं बहुत
देश के साथ गद्दारी
मिनट रुक जाइए। अरे
गंभीरता के साथ एक बात
किए हैं,
उनको उनकी बात करने दीजिए,
बोलना चाहती हूँ।
अंग्रेजों की जाके गुलामी
नहीं
आप बड़े-बड़े
करते
नहीं मैं एक मिनट,
शब्दों का
थे, और वो देश
दीपक
इस्तेमाल कर रहे हैं।
का
एक सेकेंड आप
जी प्लीज, दीपक
इतिहास बदलने चले हैं
रुकिए सर,
जी प्लीज, मेरी
आज।
दीपक जी रुकिए, अब मैं आप ही से एक सेकेंड चारू जी, आपने बड़े-बड़े शब्दों का इस्तेमाल किया, एक सेकेंड, आपने बड़े-बड़े शब्दों का इस्तेमाल किया, आपने गद्दार शब्द का इस्तेमाल
बात आपको चुभती है, इसका मतलब ये नहीं है आप मेरे बीच में बोलेंगे।
बिल्कुल भाजपा के लोग,
किया और आपने कहा, रुकिए पहले, आपने कहा 2014 से पहले, आपने पहले ही प्रश्न के जवाब में कहा था, मैंने आपको टोका नहीं था, कि भारतीय जनता पार्टी कहती है 2014 से पहले देश आजाद नहीं हुआ था। एक नेता का नाम बताइए जिसने ये बड़ा बयान दिया हो, एक नेता का नाम,
अरे इनके पूरे समर्थक, पूरे नेता, पूरे जिनको security plus Z plus
नाम लीजिए ना, आप
नाम लो ना,
security दे रखे हैं, वो
नाम लेने से क्यों डर
नाम लो।
सारे बयान कहते
रहे हैं?
नहीं
हैं।
कांग्रेस तो डरती नहीं है,
प्राची जी,
तो बात यह है, जिनको इन्होंने बयान दे रखे, सिक्योरिटी दे रखे हैं, ऐसे लोगों को नाम लेने का है क्या?
कांग्रेस का तो कैंपेन है, कांग्रेस का, कांग्रेस तो कहती है ना कि हम, हम डरते नहीं है, हम निडर हैं,
नहीं नहीं, नाम लेने की
अरे नाम लेने की
तो नाम लीजिए
हिम्मत नहीं है,
जरूरत है क्या?
ना कौन है।
मानहानि का दावा हो जाएगा इनके झूठ के ऊपर, इसलिए नाम नहीं ले सकते हैं ये।
नाम अरे कर लीजिए, आप करिए, दावा करिए, जेल भेजिए, जेल जाने को तैयार हूं, जेल जाने को तैयार हूं।
नाम लेने का हिम्मत करिए ना। मैं तो नाम लेके बता रही हूँ, इनके नेता राहुल गांधी ने क्या बोला, ए के एंटनी ने क्या
इन बच्चों के पास अरे जेल
अच्छा
बोला,
भी
चलिए ठीक है, चलिए
नाम लो ना, मैं
जाएंगे इस देश
ठीक है, आपके आरोप
नाम ले रही हूँ।
के खातिर, इस देश
प्रत्यारोप चलते रहेंगे।
आप नाम इसलिए
आप सवाल हैं कुछ
की खातिर।
नहीं ले सकते क्योंकि मानहानि का दावा हो जाएगा आपके
ऑडियंस के, एक सेकंड तिवारी जी, ऑडियंस के कुछ
देखिए, मानहानि
ऊपर, झूठ बोलने की
सवाल हैं, चारू जी
का दावा तो गृह
हद है।
एक सेकंड और
मंत्री,
प्राची जी, प्राची
दीपक जी एक सेकंड,
गृह मंत्री संसद
जी एक
बस एक मिनट रुक जाइए।
भवन के अंदर झूठ बोलते
मिनट, प्राची जी मैं
दीपक जी
हैं,
तीन बार से अपनी
प्लीज,
कलावती
बात बोलना चाह रही हूँ,
दीपक जी
को लेके झूठ बोलते हैं, मणिपुर को
तीन
सियासत करने आए हैं,
लेके झूठ बोलते हैं,
बार से ये इंटरप्ट कर रहे हैं।
सियासत करने आए हैं, शांत हो
और निर्मला
नहीं ये बहुत,
जाइए, दो
सीतारमण जी झूठ बोलती हैं,
मतलब ये
मिनट शांत हो जाइए,
उसका क्या होगा?
टेरेबल डिबेट है। I don't like this. ये बहुत ही
अरे
एक मिनट रुक जाइए दीपक जी प्लीज, बोलिए जल्दी से।
बदतमीजी वाला डिबेट है, बहुत बदतमीजी वाला डिबेट है। आपको मैं एक बात और बोलती हूँ और, और डिबेट के इशू से अलग बोलती हूँ।
सच कड़वा होता है, सच जरूर कड़वा होता है, सच कड़वा होता है और आपको बदतमीजी लगेगी।
दीपक जी एक मिनट please, please Deepak ji please.
दीपक जी प्लीज रुक जाइए एक second,
आपको
सवाल करते और रोकती
अरे
मालूम है
दीपक को है,
रुक जाइए एक मिनट,
टीवी डिबेट्स,
वाह।
हाँ
राजनीतिक लोग बदनाम इसीलिए हैं क्योंकि एक दूसरे की बात सुनने के लिए एक सेकंड चुप नहीं रह सकते। भाई आपकी बात जो है होगी, लेकिन जब मैं बोल रही हूँ बीच में आपको इसलिए बोलने की जरूरत पड़ती है क्योंकि मेरे शब्दों का आपको चोट पहुंचता है, क्योंकि आपके पास जवाब
आप
बोलिए बोलिए, झूठ
नहीं है।
रुकिए दीपक जी प्लीज रुकिए।
बोलिए।
नेता का आप नाम नहीं ले सकते। मैं ये बात बता रही हूँ कि जिस गड्ढे में इन्होंने भारत को डालने की पूरी पूरी कोशिश करी थी, मतलब हमारे जवानों के पास बुलेट प्रूफ जैकेट के लिए भी सिग्नेचर करने का इनके लीडर्स के पास टाइम नहीं था।
ये झूठ सरासर झूठ है।
इनके रक्षा मंत्री जिस तरीके से ऑपरेट करते थे, अरे आरटीआई लगाइए, आरटीआई लगाइए,
बताते कि हमारे जवानों के पास पहली बार क्या दो,
अब मैं जवाब, अब मैं
हवाई बातें मत करिए।
नहीं नहीं एक मिनट प्राची जी
सवाल लेती हूँ, अब मैं
मैं आरटीआई के
झूठ बोलेंगे और
सवाल लेती हूँ सर,
रिप्लाई कोट करके
आप इनको बोलने
किस किस
बता रही हूँ आपको।
देंगी भाजपा प्रवक्ताओं को।
के सवाल हैं?
क्या 2014 से पहले भारतीय सेना के पास बुलेट प्रूफ जैकेट नहीं था।
आप प्लीज रुक जाइए, प्लीज रुक जाइए। सवाल है दीपक जी, सवाल है, सवाल।
नहीं, एक बार सवाल पूछिए इनसे, ऑडियंस से लीजिए।
ऑडियंस के सवाल ले लूं, ऑडियंस के सवाल ले लूं, बोलिए।
लेकिन एक बात
कांग्रेस के नेता से है कि आप कहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के जो नेता है वो हर जगह भाषण देते हैं और भारत के विकास पे ध्यान नहीं देते हैं, ठीक है? तो आप हमें बताइए कि राहुल गांधी जब भारत जोड़ो यात्रा पे निकले तो वो सबसे हाथ मिलाए, किस कितने गरीबों के हाथ में उन्होंने खाना दिया था? आपके पास है इसका जवाब? और आप बात करते हैं डिग्री की, तो बोलने के सलीके से ना पता चलता है कि कौन कितना पढ़ा लिखा है।
ठीक, जवाब दे दीजिए दीपक जी, आप ही से, कांग्रेस के प्रवक्ता आप ही हैं।
बढ़िया बढ़िया, आपने काफी अच्छे स्टडी कर रखा है। देखिए बात क्या है, राहुल गांधी जी ने अभी अभी राहुल गांधी जी ने एक एक वीडियो सबने वायरल दिया होगा, देखा होगा रामेश्वर जी का, उनको अपने घर पे बैठाया, बुलाया, किस तरीके से मान सम्मान
हाँ हम्म,
फोटो अप करने से 80 करोड़ देश के गरीब को खाना नहीं मिलता है।
इज्जत दिया। राहुल गांधी जी के एक मिनट देखिए, चुप रहिए ना, एक क्या प्राची
नहीं नहीं,
अब जब आप
एक
एक मिनट,
बोलते हैं बीच में,
बोलिए ना, मैं बोलूंगा तो
फोटो ऑप करने
जब
फिर आप मेरे को
से
आप भी तो बोलते हैं
नैतिकता का पाठ पढ़ाएंगे।
देश के 80 करोड़ गरीबों
ना बीच में, आप भी
नहीं नहीं, एक
को खाना नहीं मिलता है।
तो बोलते हैं ना बीच में, लगा आपको बुरा।
मैं बोलता हूं तो आप
एक गरीब को घर
चारू जी रुक जाइए,
नैतिकता का पाठ पढ़ाएंगे।
बुला के पचास हजार फोटो खिंचा लेना गरीब का
चारू जी रुक जाइए, चारू जी प्लीज,
देख रहे हो ना, देख रहे हो आप लोग,
पेट भरना नहीं होता है।
चारू जी प्लीज बोलिए, बोलिए।
जनता देख रही है। मैं बोलता हूं तो नैतिकता का पाठ पढ़ाएंगे आप।
जनता सब देख रही है सर, सब दिख रही है जनता।
सुनिए कलावती जी,
आपको पता होना चाहिए कि जब आप किसी के बीच में बोलते हैं
पिछले
सुनिए
तो कैसा लगता है।
25 मिनट से तो
कलावती जी
मुझे मेरा काम मत सिखाइएगा दीपक
पच्चीस मिनट से डिबेट को
महाराष्ट्र की एक महिला है,
जी, बार बार बोल रही हूं मैं, बोलिए।
खराब कर रहे हैं आप बोल बोल के।
सुनिए अब, महाराष्ट्र की एक महिला है कलावती जी,
आप बोले तो ठीक है,
हाँ
उनको लेके गृह मंत्री जी ने संसद भवन में झूठ बोला कि राहुल गांधी जी ने मिले थे वो और उनका कोई भला नहीं किया। उनको राहुल गांधी जी ने 30 लाख रुपए दिए और सारी की सारी मदद किया।
ठीक,
जाके चेक कर लीजिएगा आप लोग, पता करिएगा।
हम्म
और राहुल गांधी जी भारत की आवाज है, जन जन की आवाज है, देश के प्रधानमंत्री बनेंगे
ठीक है।
मैं इस पे कुछ बोलूं
तो
सवाल और किसी का है?
प्लीज?
देश का भला करेंगे।
प्राची जी।
हाँ,
मैम मैं प्रगति से सवाल पूछना चाहूँगा, जैसे कि आप कहते हो कि चाइना से हमारी बनती नहीं है, तो आप इतना व्यापार करते भी बताया सौ मिलियन मिलियन डॉलर का व्यापार हो रहा है,
सौ बिलियन।
बिलियन, 118 बिलियन डॉलर है।
एक सौ अठारह बिलियन डॉलर का, तो इसका आपका क्या जवाब है? क्या व्यापार वो बंद करना चाहिए नहीं चाहिए? आप कहते मैम प्रज्ञा जी।
किससे किससे सवाल है आपका? प्रज्ञा जी, जवाब, व्यापार पर जवाब।
जी, और आपका सवाल बिल्कुल ठीक है। देखिए, एक बात आप ये देखिए कि अब तक भारत डिपेंडेंट था अपनी बेसिक चीज़ों के लिए भी इंपोर्ट्स पर। वो इंपोर्ट्स चाहे चाइना से आते थे, वो इंपोर्ट्स चाहे अमेरिका से आते थे। हाल ही में हमने ये कहा है वोकल फॉर लोकल होते हैं, अपने देश में मैन्युफैक्चर करते हैं, made in India make for the world हम करते हैं। ये सारी शुरुआत पहले क्यों नहीं हुई? किसी और को क्यों नहीं लगा कि डिफेंस इक्विपमेंट हमारे देश में बनना चाहिए? किसी और को क्यों नहीं लगा कि दवाइयां हमारे देश में बननी चाहिए? दवाइयों के रॉ मटीरियल हमें बाहर से क्यों मंगाने पड़ते थे? क्या भारत और भारतीयों में कोई कमी है?
जन विश्वास बिल इन्होंने लेके आए थे,
आज जब हम अपने पैरों पर खड़े हुए हैं,
अब एक मिनट तिवारी
जन विश्वास
आज जब हम
जी, अब
बिल लेके आए हैं, आप
अपने पैरों पे
बीच में फिर बोलने
दवाइयां बनाइए,
खड़े हुए हैं,
लगे, अब फिर दूसरे
नकली बनाइए,
दीपक जी मेरा सर
को नैतिकता का पाठ पढ़ाने लग
आपको जेल नहीं भेजेंगे।
दुख रहा है।
जाएंगे।
ये सरकार
तिवारी जी
प्राची जी आपको एक बात मालूम है, मैं
का, ये सरकार
प्लीज, दीपक जी
ऐसे
की नीयत है,
प्लीज रुक जाइए सर, ऐसे नहीं हो
डिबेट में नहीं जाती। दो
ये सरकार की नीयत
पाएगी
और लोग
है।
चर्चा।
हैं, देखिए दो और लोग हैं इस डिबेट में, इन दोनों को शिष्टाचार की कोई कमी नहीं है, लेकिन पता नहीं कांग्रेस को बेसिक शिष्टाचार की कमी है।
आपके साथी भी खड़े हैं ना, सुन रहे हैं ना शालीनता से। ठीक, तिवारी जी
आपको वर्कशॉप में भेजना चाहिए, वर्कशॉप
झूठ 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 झूठ।
आप रुक जाइए प्लीज।
में भेजना चाहिए आपको।
ठीक है, हाँ
तो मैं, मैं जो आपको, मैं आपको जो बात बता रही हूँ ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। आज अगर हम एक अपना खुद का शिप बनाते हैं, आज अगर हम अपनी दवाइयां इंडिजिनसली प्रोड्यूस करते हैं, अगर आज हम अपनी आर्म्ड फोर्सेस की रिक्वायरमेंट्स देश में बनाते हैं, ये
ठीक, हाँ
प्राची जी 10
नई शुरुआत
एक मिनट रुकिए
सेकंड का जवाब दे
हुई है और
प्लीज।
देता हूँ बस।
आने वाले समय में भारत कंप्लीटली आत्मनिर्भर होगा,
ठीक है, तिवारी जी इस बात से
दस
इसकी शुरुआत हो चुकी है।
सहमत हैं? एक मिनट, घनश्याम तिवारी जी।
देखिए देखिए कहना तर्क एक बात है, अच्छा तर्क हो सकता है, लेकिन प्रधानमंत्री जी शी जिनपिंग से 20 बार मिले और दोबारा मिलने वाले हैं। उस उस हर दौर के बाद चाइना के साथ व्यापार बढ़ा। जब तक वो मुलाकातें चल रही थी, जब तक चाइना ने हमारे सैनिकों पे हमला नहीं किया था और हमारे सैनिक हमारी जमीन नहीं दबोची थी, तब तक ये सरकार चाइना की तरफदारी कर रही थी, उनसे व्यापार और घनिष्ठता बढ़ा रही थी। इसका मैं एक प्रमाण देता हूं। भारतीय जनता पार्टी की वेबसाइट पर बारह एक दो हज़ार ग्यारह का आर्टिकल है। उस समय नितिन गडकरी जी भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष हुआ करते थे। उन्होंने विस्तार से लिखा है किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी चाइन, चाइना की पॉलिटिकल पार्टी से घनिष्ठ संबंध बनाना चाहती है। इनके तमाम बड़े नेता उस समय चाइना गए थे पांच दिन, और उन्होंने चाइना को प्रपोज किया था कि हम चाहते हैं कि आपकी पार्टी के साथ हमारी पार्टी का ग्रास रूट लेवल पे संबंध हो।
ठीक।
तो भारतीय जनता पार्टी की ये ये बात दोगली है। एक तरफ कहते हैं कि चाइना को लाल आंख दिखाएंगे, लेकिन हर तौर एक आप एक ऐसा उदाहरण दे दीजिए जहां पर वाकई इन्होंने लाल आंख दिखाई हो।
ठीक है।
हर तौर पे इन्होंने चाइना का फायदा पहुंचा।
अनंत विजय जी।
देखिए प्राची जी, इकोनॉमिक्स की समझ हो सकता है हमारे साथियों को अधिक हो, लेकिन मुझे लगता है कि जब कोई इकोनॉमी ग्रो करती है तो अचानक से किसी के साथ अपना व्यापार आप नहीं रोक सकते हैं। अगर आपका 50 बिलियन डॉलर का, 60 बिलियन डॉलर का अगर व्यापार हो रहा है तो उसको अचानक से ब्रेक लगा के रातों रात ये नहीं कह सकते, क्योंकि इंटरनेशनल ऑब्लिगेशंस होते हैं।
आ रही।
ऐसे ये व्यापार हमारे और आपके बीच नहीं हो रहा है कि आज तुमसे झगड़ा हो गया तो हम कल तुम्हें सामान देना बंद कर देंगे। कुछ इंटरनेशनल ऑब्लिगेशंस होते हैं, इंटरनेशनल ट्रीटीज होते हैं, जिससे दो देश या दो देशों के बीच की परस्पर व्यापार की व्यवस्था बनी होती है। 2011 का क्या लेख है वो मैंने अभी नहीं देखा, इसलिए मैं उस पर कोई टिप्पणी नहीं करूंगा कि ये दोगलापन है या नहीं है। लेकिन जो बात अभी एक अखबार के हवाले से घनश्याम भाई कह रहे थे, उसमें जनरल बाली का कोई बयान नहीं है, वो सोर्सेज के हवाले से ऐसा कहा गया। और हम और आप सब लोग जानते हैं कि सोर्सेज में कितनी सच्चाई होती है, कितनी नहीं होती है, कभी होती भी है कभी नहीं भी होती है। लेकिन ये जो मामला है जिसके बारे में थोड़ा सा कुछ बताया गया, कुछ छुपाया गया या कुछ छूट गया होगा समय की कमी से, ये मैं मानता हूं कि देपसांग और डेमचौक के पास जो वास्तविक नियंत्रण रेखा है उसको लेकर बातचीत चल रही है। और वास्तविक नियंत्रण रेखा कोई 10 मीटर का नहीं होता है, वो सैकड़ों किलोमीटर तक का होता है, क्योंकि अगर आप नक्शे पर अगर लकीर खींच देंगे तो नक्शे पर जो स्केच पेन की मोटाई होती है वो करीब करीब 100 किलोमीटर जाती है। तो आप इंटरनेशनल रिलेशंस को इस तरह से पॉलिटिकल चश्मे से अगर आप देखेंगे तो आप मुझे लगता है कि किसी निष्कर्ष पर नहीं पहुंचेंगे। किसका क्या दोगलापन है क्या नहीं है वो इतिहास तय कर देगा।
ठीक।
लेकिन अभी जो राजनीति हो रही है चीन के नाम पर, मुझे इसमें लगता है कि थोड़ी थोड़ा इंतजार करके ठहर के इस पर बात करनी चाहिए।
ठीक। घनश्याम जी बस छोटा सा जवाब दीजिएगा क्योंकि सवाल बहुत सारे
बिल्कुल, ये ये रजत पंडित की रिपोर्ट है जो आठ अट्ठारहवीं टॉक हुई थी, ये तो पांच दिन पुरानी रिपोर्ट है सर।
जी, उन्नीसवीं की बात कर रहे हैं आप।
एक सेकंड, एक सेकंड, हाँ उन्नीसवीं की बात कर रहा हूँ।
हाँ
अट्ठारहवीं में तो दोनों पार्टियां जो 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 थी, दोनों ने ज्वाइंट प्रेस स्टेटमेंट भी नहीं दिया।
जी जी,
ये जयशंकर जी ने कहा है कि जब तक लैंड ग्रैब का इशू खत्म नहीं होगा तब तक चीन के साथ स्थिति सामान्य नहीं हो सकती। मुझे लगता है कि सरकार को, खासकर देश के प्रधानमंत्री को, अपने एक झूठ को बचाने के लिए सौ झूठ बोलने पड़ रहे हैं और बुलवाने पड़ रहे हैं। ये सच है जो लद्दाख के लोग कह रहे हैं, दावे के साथ कह रहे हैं चीन हमारी जमीन पर काबिज है और इसकी जिम्मेदारी सरकार की है।
ठीक है, सवाल।
प्राची जी एक सेकंड में यहां बोलना चाहूंगा, लद्दाख पर लद्दाख पर लैंड ग्रैबिंग हुई है,
लद्दाख का मनुष्य तो दिखा दो।
हम्म,
लेकिन ये उन्नीस सौ बासठ से हो रही है। उन्नीस सौ बासठ की लैंड ग्रैबिंग है।
तो आप तो आए थे आंख दिखाने, फिर
जयशंकर ने ये कहीं नहीं कहा। एक मिनट, एक मिनट चुप रहिए, मैं आपसे
एक मिनट, एक सेकंड, आपके
आपने क्या किया?
तेज आवाज में बोल
नहीं
बीच में नहीं बोले ना वो, एक बार
सकता हूं, एकदम चुप
नहीं, बीच की बात
भी नहीं बोले आपके बीच
रहिए ना,
नहीं है, उन्नीस
में,
आपके बीच में नहीं बोला मैं।
सौ बासठ हर गलती को प्राची जी किसी दल से नहीं है तो झूठ बोलने का
आपके बीच में नहीं बोले, और वो किसी राजनीतिक दल से नहीं है, तो प्लीज उनकी सुन लीजिए एक बार, एक
अरे भाई
सर्टिफिकेट मिलता है।
बार सुन लीजिए।
झूठ बोलने का
सत्यवादी हरिश्चंद्र आप ही पैदा हुए हैं क्या
नहीं, आप ही, आप ही सच बोलते हैं दीपक जी हर बार।
सर्टिफिकेट मिलता है क्या? आप दल से नहीं है तो झूठ बोलने का सर्टिफिकेट
अब रुकिए एक मिनट, बोलिए,
भाई? हर इस पैनल में सब लोग झूठ ही बोल रहा है कि इनके अलावा, है ना?
नहीं, नहीं तो झूठ ही बोलने का सर्टिफिकेट दिए क्या आपने?
कोई बात नहीं, आप सत्य के प्रतीक हैं, ईश्वर आपको बहुत सच्चाई दे।
हर गलती को आप कहते हैं कि 2000, हर गलती के लिए आप मोदी जी।
राहुल गांधी के सिपाही हैं। मैं सिर्फ इतना कहना चाह रहा हूं कि जो जो एस जयशंकर का बयान है, अगर इन टोटलिटी उसको देखा जाए तो उन्होंने कहा है कि चाइना के साथ स्थिति तब तक सामान्य नहीं होंगे जब तक उन्नीस सौ बासठ उन्होंने नहीं कहा, लेकिन उनकी किताब जो है उसमें स्पष्ट रूप से ये है कि जो लैंड ग्रैबिंग पैंतीस हजार से उनचालीस हजार किलोमीटर की उन्नीस सौ बासठ में हुई थी स्क्वायर किलोमीटर की, जब तक उस पर फैसला नहीं होगा स्थिति सामान्य
अब रुकिए दीपक जी, रुकिए एक मिनट, ठीक है,
एक एक
मैं एक सवाल और,
नहीं होगी।
बस एक वाक्य, बस एक वाक्य।
हाँ
ये देखिए, ये जो उन्नीस सौ बासठ है, ये ये गुमराह करने वाली बात है। ये जो बीस राउंड उन्नीस राउंड टॉक हुई है उन्नीस सौ बासठ पे नहीं हुई है, ये इस लैंड ग्रैब पे हुई है।
जी, इस टॉक पे मैं जवाब देना चाहती हूँ।
ये उन्नीस सौ बासठ का, का उल्लेख करना गुमराह करने करना है।
मैं अब पहले एक सवाल ले लूं, उसके बाद जवाब होते रहेंगे। सवाल।
जैसे कि यहाँ पर चाइना का मुद्दा चल रहा है, जैसे कि आप सबको पता है कि ग्राउंड रिपोर्ट जो है, जैसे कि मैं तवांग से बिलोंग करता हूँ, जहाँ पर अरुणाचल अरुणाचल राज्य से, तो हम लोग ग्राउंड पे रहते हैं, वहाँ पे ग्राउंड रियलिटी हम लोग जानते हैं।
यस
हमने उन्नीस सौ बासठ लड़ाई से सभी देखा है कि कांग्रेस, मेरा सवाल दोनों से है, भाजपा और कांग्रेस दोनों से है। उन्नीस सौ बासठ में कांग्रेस ने क्या गलती की थी, वहाँ पे जो उनका जो राज, उन, उनका जो सरकार था उन्होंने क्या गलती की थी, ये सब है। इसके बाद में जो अभी जहाँ पर सड़क का बात चल रहा है, हमने देखा है कि जब कांग्रेस के समय में सरकार सरकार ने वहाँ पर सड़कें ठीक नहीं बनाए, अभी वहाँ पे सड़कें बनाया है। लेकिन भाजपा से सरकार, ये सवाल ये भी है कि सड़क जो है, आप देखिए, हम जब वहाँ पर बॉर्डर में जाते हैं, जो बुमला पास है हमारे वहाँ पर, उनका जो बॉर्डर है वो उनकी जो चौड़ाई है वो करीबन दस मीटर का है। हमारा जो भारत ने जो अभी सरकार ने जो रास्ता बनाया है वो करीबन चार मीटर का है। तो उस उनका जो बड़ा है, हमारा जो छोटा है, और उनके वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो ज़्यादा अच्छा है, और हमारे यहाँ पर जो है वो वो थोड़ा सा कम है। तो हमारा सवाल ये है कि हमेशा जब चीन का मुद्दा चलता है तो ये क्या है कि आप लोग इसको ये चुनाव का एजेंडा बना के रखता है, आप इसको देश का एजेंडा क्यों नहीं बनाता है? जैसे अटल बिहारी वाजपेयी ने कहा है, जैसे अटल बिहारी वाजपेयी जी ने कहा है कि सरकारें आएंगे जाएंगे लेकिन ये देश रहना चाहिए, तो इसको इसको भी आप इस चीज़ को भी इलेक्शन इलेक्शन का एजेंडा नहीं बल्कि देश का एजेंडा बनाना चाहिए।
ट्रू, सहमत हूँ।
ठीक है, अब एक एक करके जवाब।
बिल्कुल, मैं सहमत हूँ आपसे।
चारू जी पहले आप, फिर आप।
जी, मैं बिल्कुल आपसे सहमत हूँ और आपके सुझाव के लिए मैं आपको धन्यवाद कहना चाहती हूँ। पर एक बात मैं बहुत ज़्यादा जिम्मेदारी के साथ कहती हूँ, भारत की जो सरकार है वो पूरी की पूरा पूरी तरह प्रतिबद्ध है ये देखने के लिए कि जितने भी हमारे बॉर्डर स्टेट्स हैं उनकी सुरक्षा बनी रहे। आप ठीक बोल रहे हैं, हो सकता है हम इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने में अभी हमारे पास उतना समय नहीं था जितना चाइना कब से बना रही है। हमने अभी कुछ समय पहले आठ नौ साल पहले बनाना शुरू किया है, लेकिन मैं आपको यकीन दिलाती हूँ आने वाले समय में हम वहाँ पर पहुँच जाएंगे। ज़रूरी ये है कि जब देश का मुद्दा हो, हमारे बॉर्डर्स का मुद्दा हो, हमारे एनिमी स्टेट्स का मुद्दा हो, वहाँ पर इंडिया के अंदर भी ऑपोजिशन पार्टीज यूनाइटेड रहे। वहाँ पर ये चीन या पाकिस्तान की बातें ना करें जो यहाँ के नेताओं के बयान वहां पर कोट करे जाएं।
ठीक, दीपक जी अब अब जल्दी से जवाब क्योंकि समय समाप्ति की ओर है। हाँ,
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि जब देश बना, एक साथ दुनिया में दो मुल्क बने, पाकिस्तान और हिंदुस्तान। हिंदुस्तान आज किस किस ऊंचाई पर पूरा देश देख रहा है, पूरी दुनिया देख रही है। तो आपने आईआईएम बनाया, भाभा बनाए, डैम बनाए, पूरी दुनिया भर की आज चंद्रयान भेज रहे हैं हम, वो किसने बनाया? नौ सालों में तो बन नहीं गए हैं। तो सतत प्रक्रिया है एक विकास, तो पूरे सत्तर सालों में देश का विकास किया है कांग्रेस पार्टी ने। आज आप कहते हैं कि सत्तर सालों में कुछ नहीं हुआ
वो अरुणाचल का पूछ रहे थे,
एक अरुणाचल पे
है, सत्तर सालों में
अरुणाचल देश का हिस्सा नहीं था?
मैं एक बात और बोलना चाहती हूँ।
कुछ नहीं हुआ है, सिर्फ अपनी उपलब्धियों को गिनाने की
नहीं नहीं, तो ये तो ये
प्राची जी,
कोशिश करते हैं।
तो किसी की उपलब्धि नहीं गिना रहे,
नहीं नहीं, मैं
प्राची जी दस सेकेंड और
दोनों से
उन्हीं की बात कर रहा हूं, मैं
दीजिए।
सवाल पूछा है। वो अरुणाचल पर पूछ रहे हैं कि वहां क्यों नहीं क्यों नहीं रोड बनाई गई थी पहले।
सरकार की बात कर रहा हूं। जब मोदी जी कहते हैं कि पिछले सत्तर, प्राची जी देखिए, उन्होंने बोला पहले भी रोड बनाई गई थी, ऐसी बात नहीं है।
हाँ,
इसीलिए मैंने कहा पहले प्रायोरिटी और थी कि हमें देश को आगे ले जाना है, पूरी दुनिया के मानचित्र पे खड़ा करना है देश को दुनिया।
देश में आगे ले जाने के लिए अरुणाचल की कोई भूमिका नहीं थी।
हाँ, इसीलिए इसीलिए हमने उन्नीस सौ इकहत्तर में पाकिस्तान के दो टुकड़े कर दिए, हमने पाकिस्तान के दो टुकड़े कर दिए, पूरी पूरी दुनिया को हिंदुस्तान की ताकत दिखा दिया था हमने।
अरुणाचल को तो आप भूल ही गए थे ना, अरुणाचल आपको याद था? याद था आपको अरुणाचल? आज आप अरुणाचल या मणिपुर की बात करते हैं, अरुणाचल को आप भूले पड़े थे।
और जो आज बोलते हैं कि हमने हजार एयरपोर्ट बना दिए, नौ सौ एयरपोर्ट बना दिए, चौवन फिफ्टी फोर एयरपोर्ट बनाए।
प्राची जी मैं एक बात और कहना चाहती हूँ, और ये भी एक बहुत गंभीर बात है और ये राजनीतिक बात नहीं है।
अभी देखिए, अभी देवी जी ज्ञान दे रही हैं, अब
कभी-कभी विपक्षियों की ऐसे बयान
आप रुक
बीच में बोल रही हैं,
आते हैं,
जाइए एक सेकेंड चारू जी।
नहीं अब बीच में बोलेंगी।
विपक्षियों के ऐसे बयान आते हैं कि लगता है वो चाहते हैं जंग हो।
देखिए नहीं दीपक जी, आपने कहा कि देश को आगे ले जाना आपकी प्रायोरिटी थी, तो उसमें अरुणाचल प्रदेश भी है, अरुणाचल प्रदेश भी उसमें शामिल है।
अरुणाचल प्रदेश भा, भारत का अभिन्न अंग है और रहेगा।
हाँ,
कांग्रेस ने कभी उसको
प्राची जी
मैं मेरा समय समाप्त हो गया,
चाइना को नहीं दिया,
एक बस बहुत जल्दी,
जल्दी से दस सेकंड
लेकिन आज चाइना था।
बहुत जल्दी, बहुत जल्दी।
आप बोलिए, आप शुरू करिए।
आप पूछना चाहेंगे सवाल कि नहीं?
अच्छा, ये मेरा सवाल कांग्रेस के नेता से है।
हाँ।
जी
आ, जो चाइना के ऊपर जब बात करते हैं तो आपका रिसेंटली जो तवांग में जो इंसिडेंट हुआ, मैं भी तवांग से बिलोंग करता हूँ, तो यांगजे में जो जो इशू हुआ था तो वहाँ पर भी कांग्रेस का नेता द्वारा ये कहा गया कि चाइना यांगजे में घुस गया है।
जी जी
तो उस टाइम में ग्राउंड में हम लोग वहाँ पर था, लेकिन वहाँ पर कोई भी, हाँ थोड़ा सा नोकझोंक हुआ था दोनों आर्मी के बीच में, लेकिन ऐसा कुछ इंसिडेंट नहीं हुआ था कि चाइना आर्मी इन, आ, इंडिया के अंदर घुसा हुआ था। तो मुझे मुझे ये लगता है कि मतलब
Thank you.
देखिए,
आ, हमेशा कांग्रेस पार्टी हमारे जो सेना का जो मनोबल है उसको गिराने का कोशिश किया जा रहा है।
सेना का मनोबल कोई नहीं गिराता, सेना तो सबके लिए शौर्य है, सबके लिए सम्मान की बात है, गर्व का विषय है सेना।
ठीक है,
पर ये कह सकते हैं सेना पिट रही है, सेना पिट रही है, इनको लगता है उनका मनोबल
तो सेना पे बात नहीं है, सेना पे पोस्टर लगा के, ये देखिए, ये देखिए,
अब रुक जाइए चारू जी, एक सेकंड, इनसे सवाल।
बढ़ाना है।
हाँ बोलिए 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 ना, बोलिए बोलिए बोलिए, आप बोलिए।
थोड़ा सा इनको भी संस्कार सिखा दीजिए ना। दूसरी बात, दूसरी बात मैं कहूँगा, बात है हमारी सरकार से सवाल करते
भाई आप एक तरफ़ यहाँ बयान देते हैं सेना का मनोबल बढ़ाने वाले, दूसरी तरफ़
दीपक जी एक सेकंड,
हैं,
आपके नेता कहते
दीपक जी
सरकार
हैं कि सेना
ये सवाल
से सवाल करते हैं,
पिट रही है।
आपने सुना, ये सवाल किसी पॉलिटिकल पार्टी से नहीं था, ये सवाल किसी पत्र, एक सेकंड रुकिए, ये सवाल किसी पत्रकार की तरफ से नहीं था, उन्होंने ग्राउंड रियलिटी पर आपसे सवाल पूछा और आप यहाँ पर जोक मारकर हंस रहे हैं।
बिल्कुल सरकार। इसीलिए मैंने कहा डोकलाम हुआ, बिल
ये सेंसिटिविटी है आपकी, ये सेंसिटिविटी है आपकी, नहीं ये सेंसिटिविटी है आपकी।
कमाल की बात है। भाजपा प्रवक्ता को क्या मैंने नहीं, जो क्या संस्कार की बात है ना, आप तो
हद करते हैं दीपक जी। वो आपसे आपसे वहां के स्थानीय एक शख्स ने सवाल पूछ लिया कि आप झूठ क्यों बोलते हैं, तो आप किसी के संस्कार पर जाकर हंसने लगेंगे।
हाँ प्राची जी कमाल की बात है, बीच में मैं बोलूं तो आप मेरे को पाठ और संस्कार सिखाएंगे कि दीपक जी आप चुप रहिए, मैं जवाब दे रहा हूं, सुनिए।
अरे जवाब दीजिए ना, जवाब दीजिए ना, जवाब दीजिए, जवाब दीजिए ना। आप तो सेंसिटिव और गंभीर हैं, वो तो गंभीर है नहीं, तो आप गंभीरता दिखाइए थोड़ी सी।
नहीं तो चलिए, आपने बता दिया भाजपा गंभीर नहीं है, मैं गंभीरता के साथ जवाब दूंगा, पूरी गंभीरता के साथ जवाब दूंगा।
बोलिए, आपके हिसाब से गंभीर नहीं है, बोलिए।
देखिए, राहुल गांधी जी ने सिर्फ इतना कहा है कि चाइना यहाँ पे आया हुआ है, घुसा हुआ है, लद्दाख की बात है, वहां कल गए हुए हैं लेह में, पेंगोंग लेक के पास जनता की बात है।
हाँ
सरकार को गंभीरता के साथ इस मुद्दे को जांच करनी चाहिए कि राहुल गांधी जी ने जो कहा है वाकई में सच्चाई है और नहीं है तो राहुल गांधी जी को आप बेनकाब कर दीजिए और बताइए कि राहुल गांधी ने झूठ बोला है। लेकिन सरकार ये नहीं करेगी क्योंकि सरकार जानती है चाइना अंदर आया हुआ है और तवांग हुआ था, गलवान हुआ था और देखा था कि किस तरीके से हमारे जवान शहीद हो गए थे।
हम्म।
ऐसे तो वहां पे जवान
और उस वक्त क्या बयान आया था आपके नेता का, यह भी बता दीजिएगा।
नहीं नहीं, नेता का बयान देखिए, नेता का बयान आया था, आएगा और आता रहेगा, सरकार सरकार से सवाल करते रहेंगे।
चाइना की सेना से पिट रही है, आपने आपने सेना के लिए यह कहा था और ये सवाल था, ऐसे बयान आएंगे, ये सवाल था इनका। इन्होंने सवाल आपसे लद्दाख पर नहीं पूछा था, तवांग पर पूछा था, तवांग पर जवाब
वही मैंने कहा, चाहे तवांग हो, चाहे
प्राची जी, मैं
देना था।
लद्दाख
जल्दी से छोटा सा
मैं मैं बस
हो, चाहे अरुणाचल
बोलिए।
एक
हाँ
हो, सारे भारत के
मैं एक
बोलिए।
अंग हैं।
छोटी सी बात कहना चाहता हूं कि लद्दाख के एक अदृश्य व्यक्ति ने कह दिया कि चीन वहां घुस गया है, उस पर पूरा देश उत्तेजित है और सब लोग, अरे चुप रहो भाई,
आप जाके पता करिए ना, अदृश्य व्यक्ति कैसी बात है, नहीं ये गलत बात है।
अरे रुक जाइए दीपक जी।
अदृश्य व्यक्ति क्या, लद्दाख के व्यक्ति ने अगर सवाल
आ, अरे भैया एक
ठीक है दीपक जी, आप आपने
उठाया है, आपकी
मिनट, एक मिनट, एक,
ये ठान लिया है कि आप किसी
जिम्मेदारी
एक
और
बनती है, अगर
मिनट सर,
को बोलने नहीं देंगे और सवालों
सरकार में है, सत्ता में है, तो आप जाके
सर एक मिनट।
का जवाब आप देंगे नहीं।
पता करिए वहां से।
इसी के साथ समय, मैं, मैं माफी चाहूंगी आनंद जी, समय मेरे पास समाप्त हो गया है।
लद्दाख
हाँ
लद्दाख में एक अदृश्य व्यक्ति ने कहा और हम उस पर लहालोट हो रहे हैं, लेकिन तवांग का मेरा भाई वहां सामने बैठकर कह रहा है कि चीन घुसपैठ नहीं किया, उस पर हम हंस रहे हैं।
ठीक है, ठीक ठीक है सर, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का हमारे साथ इस चर्चा में जुड़ने के।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।